हत्या और रेप के मामले में सजा काट रहे गुर्मी दरामरहिम के लिए इस बार सुनारे जेल में नामात्र राखिया पहुंची है 2017 में गुर्मी दरामरहिम को सुनारे जेल में लाया गया था उसी वरस रक्षा बंदन के तोहार पर 5 लाग के करीब राक्या जेल में पहुंची थी लेकिन 6 साल के दोरान सजा काटते काटते गुर्मित रामरीम की बैने भी नराज होती गई पिछले साल की बात की जाये तो एक लाग के करीब राखिया गुरुमित रामरिमी के लिए सुनारे जेल पहुंची थी लेकिन इस बार हजार राखियों का ही आकड़ा पार हो पाया है डाक विभाग में राखियों की छटनी करने के लिए इन दिनों अलग से करमचारी नुक्त किया जाते थे लेकिन इस बार कम राखिया होने के चलते जरूर नहीं पड़ी वहीं दूसरी और रोहतक डाक विभाग के अधिकारी दिपिक मलोतरा ने बताए कि त्योहार के वक्त डाक विभाग के करमचारी वा काम बढ़ जाता है राखिया बाटने के लिए 40 पोस्ट मैन की ड्यूटी लगाई गई है जब उनसे सवाल किया गया कि इस बार गुर्मित रावरेम के लिए राखिया कम आई हैं तो उन्होंने कहा समय समय पर माहौल बदलता है कभी ज़्यादा राखिया पहुंचती है तो कभी कम उन्होंने कहा रोतक पोस्ट डिपार्टमेंट मे राखियों की छटनी के लिए अलग से हभ बनाया गया है यहां से छटनी होकर पेठी सुनारिया में राखिया पहुंचाई जाती है और जो लोगों का विश्वाश है वो भाग के उपर इस समय ज्यादा है और लोग चाहते हैं कि हम अपनी जो फैसलिटी हमारी है उसको स्पीड पोस्ट की रिजिटर पोस्ट की उसको इस्तमाल करें ताकि उनकी जो डाक है या राकी वगारा मेल है समय पे उनको डिवर हो सके और जो हो भी रही है राखिये अभी भी आ रही है उसके लिए हमारा स्पीड पोस्टिंग हब बना हुए कारले में तो उसके माद्यम से वो पीटी सी सुनारिया के अंदर पोस्टो विश्गी ब्रांच है वहां पर प्रती दिन भेजी जा रही है ऐसा महोल तो वेरी करता र रहती है और कभी कम रहती है उस पर डिपेंड करता है